Hi everyone, welcome to the sociology class. आज हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना नया सीरीज़ जिसका नाम है IGNOU Series. ये मैंने Unit 1 BA के नोट्स से लिया है। तो ओके, सो ये कोर्स स्पेसिफिकली BA वालों के लिए होने वाला है। अगर आप BA के स्टूडेंट हैं या फिर आपने अभी आप सोच रहे हैं करने का, तो ये लेक्चर्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाले हैं। साथ में अगर आप UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपका ऑप्शनल sociology है तो भी ये लेक्चर्स आपके बहुत काम आने वाले हैं। So without further wasting time let's get into the video. तो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि ये सारा जो भी मटेरियल मैंने इन स्लाइड्स में ऐड किया है वो मेरा दिया हुआ नहीं है, वो स्ट्रिक्टली मैंने IGNOU के सोर्सेज से लिया है। तो अगर आप इस लेक्चर को देखकर IGNOU के नोट्स को रेफ़र करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। सो, सबसे पहले इंट्रोडक्शन में उन्होंने क्या दे रखा है हम वो देख लेते हैं। It is a young discipline. Young discipline का मतलब है न्यू डिसिप्लिन। Sociology एक नया डिसिप्लिन है, बहुत ज़्यादा पुराना नहीं है अगर उसे और भी social science के साथ कंपेयर किया जाए। और social science में हमारे आ जाते हैं political science, psychology etcetera. Okay, history हो गया। It is about 150 years old and more rapid development in last 50 to 60 years. ये बहुत ही पुराना sociology हमारा सब्जेक्ट है, पर सबसे ज़्यादा जो अपडेट या डेवलपमेंट इसका दिया देखा गया है वो 50 से 60 इयर्स पहले का देखा गया है, ठीक है, इसीलिए इसे यंग डिसिप्लिन कहा जाता है। After second world war to understand more about behaviour of people in social situation. तो इसका रीज़न जो मेन था वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद हमें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत पड़ी society को समझने की और सोशल सिचुएशंस। सोशल सिचुएशंस का मतलब है कि society में जिस तरीके से चीज़ें होती हैं वो क्यों होती हैं, क्या उनके रीजंस हैं, ये सब जानते हैं हम sociology के through. All social sciences talk about behavior of people, but everyone has different aspect. इसका मतलब है कि सारे social sciences बिहेवियर पढ़ते हैं लोगों का, बट सबका एस्पेक्ट अलग-अलग होता है। जैसे अगर हम पॉलिटिकल साइंस की बात करें तो हम उसमें आ, उसको सिविक्स कहते हैं हम, ठीक है, हमारे प्राइमरी स्कूल में। साइकोलॉजी की बात करें तो उसका पढ़ने का तरीका और इसका पढ़ने का तरीका सबका अलग-अलग होता है। Sociology in all about social relations in general and with social groups and institutions in particular. Sociology में हम सोशल रिलेशंस यानी society में किस तरीके के रिलेशनशिप मेंटेन रहते हैं और Social Groups यानी किस तरह के ग्रुप्स होते हैं। अभी सोशल ग्रुप का टॉपिक आगे मैंने इस स्लाइड में है तो उसे वहाँ पे देखेंगे। इंस्टीट्यूशन मैंने बताया था आपको लास्ट लेक्चर में कि इंस्टीट्यूशन का मतलब होता है रिलीजन, मैरिज, एजुकेशन, ठीक है।
ऐसे, ऐसे जो भी इंस्टीट्यूशंस हैं, इन सारे इंस्टीट्यूशंस का जो मेन फोकस होता है वो होता है हमारा सोशलाइजेशन करना, या फिर कह सकते हैं कि हम किस तरीके से आगे बढ़ेंगे इसमें हमारा हेल्प करना। तो इनका काफ़ी ज़्यादा फंक्शनल रोल होता है, ठीक है। ये हमें फंक्शन करने में हेल्प करते हैं और ये society को भी फंक्शन करने में हेल्प करते हैं, बिकॉज लास्ट में हम लोग भी society का पार्ट ही हैं। Now let us see the very basic concept of what is sociology. Actual में sociology है क्या? तो पहले हम इस बेसिक डेफिनेशन को देखते हैं। Sociology can be defined as a study of society, मतलब sociology में हम society के बारे में पढ़ते हैं। सोशल लाइफ, सोशल लाइफ मतलब society में सब लोग किस तरह से रहते हैं, क्या लोगों की लाइफ है, ठीक है। ग्रुप इंटरेक्शंस, बहुत सारे लोग मिलके आपस में कैसे इंटरैक्ट करते हैं। एंड सोशल बिहेवियर मीन्स हमारा बिहेवियर सोशली कैसा है। एक इंडिविजुअल अपने घर में अलग तरीके से बिहेव करता होगा और स्कूल में अलग तरह से बिहेव करता होगा। तो इस तरह की स्टडीज हम sociology में करते हैं। Society has been defined as relatively self sufficient. Society हमारी सेल्फ सफिशिएंट होती है। लार्ज ग्रुप ऑफ पीपल, बहुत सारे लोग जब आपस में ग्रुप बना के रहते हैं उसे हम society कहते हैं, ठीक है, जिसमें कि हमें डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट भी देखने को मिलता है। और ये होता किसके थ्रू है? Culture के थ्रू। Culture क्या होता है? Culture is a generally understood as the shared language, belief, goals, artifacts and experiences that combine together to form a unique pattern. Means जब लोगों का साथ में सेम लैंग्वेज होता है, कुछ सेम बिलीफ्स होते हैं, कुछ गोल्स होते हैं, ठीक है, हमारे जो भी, मान लीजिए एक, एक इंसान है जो हिंदी बोलता है, ठीक है, ये हिंदी बोलता है और ये एक हिंदू है, ठीक है, तो ये इसका रिलीजन हो गया, ठीक है। तो ये सारी इस तरीके की सारी चीजें मिलके एक इंसान का Culture बनता है। Now let us see emergence of sociology. Emergence का मतलब होता है ओरिजिन, कोई चीज कहाँ से आ रही है, ठीक है। During nineteen century in Europe a separate science with objective to study society. तो यूरोप में हमें एक सेपरेट साइंस के बारे में पता चलता है जो फोकस्ड होती है society को पढ़ने में। ऑगस्ट कोम्त, जो कि हमारे फादर ऑफ sociology हैं, father of sociology, Spencer, Emile Durkheim, besides several other social thinkers, attempt to establish the idea of society as a matter of study. इन लोगों ने मिलकर society को एक, अ, एक एस्टैब्लिश्ड सब्जेक्ट बनाया था। एमाइल एमाइल दुर्खाइम का बहुत बड़ा रोल है sociology को एकेडमिक्स में लाने का। तो एज अ होल इन लोगों ने society को एज अ होल पढ़ा था, which is more than sum of its part. इन्होंने हमेशा society को एक में देखा, ना कि अलग-अलग पार्ट्स में, ठीक है। Society is more than the actions, thoughts, values, beliefs and wishes of its individual member. एक society एक्शन, थॉट्स, वैल्यूज इन सबसे कहीं ज़्यादा होती है। It is complex and abstract reality. Complex मतलब जिसे हम ठीक जल्दी समझ नहीं सकते हैं आसानी से। A sociologist is interested in the general study of social behavior. ठीक है, इसका मतलब ये है कि एक सोशियोलॉजिस्ट कि, किस तरीके से जनरल स्टडी पे इंटरेस्टेड रहता है सोशल बिहेवियर की। मीन्स किस तरीके से बहुत सारे लोग एक सिचुएशन में बिहेव करते हैं, सोशियोलॉजिस्ट इस पे ज़्यादा फोकस करता है रादर देन सिर्फ एक इंसान पे। It occurs in groups, large और स्मॉल, किसी भी तरह के ग्रुप्स में जो चीज़ें होती हैं, लार्ज हो या स्मॉल हो, and lays special stress on understanding social life in contemporary world. और जो सारा फोकस होता है एक सोशियोलॉजिस्ट का वो सोशल लाइफ को समझने में होता है आज के वर्ल्ड की, ठीक है। The word general has been used as other social science disciplines deal with more specific areas. General का मतलब यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट, सारे जो social science होते हैं वो कुछ उनके कुछ स्पेसिफिक एरियाज होते हैं, बट sociology अपने में एक ऐसा सब्जेक्ट है जो सबसे थोड़ा-थोड़ा रिलेटेड होता है। For example, a political scientist studies governmental functions and activities. मतलब पॉलिटिकल साइंटिस्ट ज़्यादातर गवर्नमेंट कैसे काम करती है, उसका क्या फंक्शन है, क्या एक्टिविटीज़ हैं, वो उन पे फोकस करता है। और एक इकोनॉमिस्ट प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में पढ़ता है, ठीक है। बट एक सोशियोलॉजिस्ट को अगर हम देखें तो वो हर social science में थोड़ा-थोड़ा पार्ट उसका इंटीग्रेटेड रहता है। जैसे सोशल साइकोलॉजी, अब साइकोलॉजी सोशल, तो सोशल साइकोलॉजी society में किस तरीके से साइकोलॉजिकल है ये भी हम पढ़ सकते हैं। एंथ्रोपोलॉजी में भी हम society को कनेक्ट करके पढ़ते हैं, पॉलिटिकल साइंस में भी। तो एक तरह से हम इसको, इसीलिए sociology को हम कहते हैं क्वीन ऑफ social science, ठीक है। इसको हम कहते हैं क्वीन ऑफ social science. अच्छा, अब यहाँ पे हम देखते हैं कि किस तरीके से sociology और सोशल वर्क ये दोनों ही अलग होते हैं। ज़्यादातर हम देखते हैं कि लोग कंफ्यूज रहते हैं कि sociology और सोशल वर्क एक ही होता है, बट ऐसा नहीं है। Sociology is Sociology is used in the discipline of social work to analyze and understand social problems. Sociology को हम सोशल वर्क में सिर्फ यूज करते हैं, ठीक है, like a part, like a method, हम सोशल वर्क में उसे यूज करते हैं ताकि हम एनालाइज कर पाएँ सोशल प्रॉब्लम्स को। जैसे हमारा डोमेस्टिक वायलेंस एक सोशल प्रॉब्लम है, ठीक है। तो इस तरीके को हम सिर्फ एनालाइज करने के लिए sociology को यूज करते हैं। Social work is concern with the uplift of those socially deprived, physically handicapped etcetera. Social work में हम सोसाइटी को चेंज करने की बात करते हैं, हम अपलिफ्ट करने की बात करते हैं, पर sociology is not concern with the reformation of society. Sociology में हम कभी भी रिफॉर्मेशन ऑफ सोसाइटी की बात नहीं करते हैं। The sociological understanding and research can help in better planning and in finding ways and means of acceptance of improved practices in the formulation, development, policies and programs. मतलब सोशोलॉजिकल जो नॉलेज होती है उसको हम बेटर प्लानिंग, ठीक है, या फिर कुछ नए पॉलिसीज या फिर प्रोग्राम्स बनाने में उस नॉलेज को यूज कर सकते हैं। बट यह जो रिफॉर्मेशन की बात होती है, सोसाइटी को बदलने की बात, वो हम sociology में नहीं करते हैं, वो हम सोशल वर्क में करते हैं, ठीक है। It is generally accepted that sociologist do not interfere with social process. ऐसा बहुत माना जाता है कि सोशियोलॉजिस्ट को सोशल प्रोसेस में दखल नहीं देनी चाहिए। They are suppose to be value neutral. Value neutral word किसने दिया है? अगर पहले से आपने थोड़ा बहुत sociology पढ़ा होगा तो आपको पता होगा ये वर्ड हमें दिया है मैक्स वेबर ने, ठीक है। They are not supposed to have any bias or prejudice in the analysis of social behavior. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब कि हमें वैल्यू न्यूट्रल होना चाहिए, हमें अपना जो अपने एक्सपीरियंस से अपने जो थॉट्स हैं उन्हें हटाकर एक, एक, अ, जिसको कहते हैं ऑब्जेक्टिव रिसर्च करनी चाहिए, ठीक है। हमें अपने एक्सपीरियंसेस को उस रिसर्च में नहीं, अ, डालना चाहिए। There are, however, at present some who question this and feel that sociologists must take an active role in development process. तो इस तरीके के कुछ सोशियोलॉजिस्ट हैं जिनको लगता है कि ऐसा नहीं होना चाहिए, सोशियोलॉजिस्ट को भी एक्टिव रोल लेना चाहिए डेवलपमेंट प्रोसेस में। डेवलपमेंट में मीन्स चेंज करने में और अपने थ्योरीज देने में। Okay, now let us quickly understand what is social groups. अभी हमने देखा था कि sociology में Social Groups बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि अगर हमें सोसाइटी को पढ़ना है तो हमें कुछ Social Groups को भी पढ़ना पड़ेगा। तो कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इनकी, वो हम जल्दी से देख लेते हैं। A group of person two और मोर, कभी भी अगर एक इंडिविजुअल है तो वो एक ग्रुप नहीं बना सकता है। अगर हमें एक सोशल ग्रुप चाहिए या बनाना है तो हमें दो लोग चाहिए होते हैं, ठीक है। A patterned interaction, there is a regularity in social relation based on shared belief, values and norms. ऐसा ना हो कि ये दोनों आपस में इंटरैक्ट ही नहीं कर पा रहे हैं। मान लीजिए ये एक इंडियन है, है ना, और ये है एक फॉरेनर, ठीक है, तो ये आपस में इंटरैक्ट ही नहीं कर पा रहे हैं, तो ये एक सोशल ग्रुप का पार्ट नहीं हुए। सोशल ग्रुप में जो लोग होते हैं उनका कुछ शेयर्ड बिलीफ होता है, मीन्स उनकी कुछ थिंकिंग प्रोसेस होता है जो कि सेम होता है, कुछ उनके वैल्यूज होते हैं आपस में, कुछ नॉर्म्स होते हैं जिनको वो मानते हैं, ठीक है। And the interaction is sustained over a period of time, और जो उनका इंटरेक्शन है वो एक लंबे समय तक चलता है, ना कि एक दो दिन के लिए, ठीक है। The groups are formed in order to satisfy some human needs. Groups बनते क्यों हैं? ताकि हमारी कुछ ह्यूमन नीड्स हैं उनको पूरा किया जा सक-, सके। A basic need is survival and a family. जैसे कि हम देखते हैं सबसे बड़ा जो मेन, अब बेसिक नीड मीन सबसे ज़्यादा जो बेसिक नीड होती है वो होती है सर्वाइवल। हमें सर्वाइव करने में, हमें जीने में आसानी होती है, ठीक है। A family which is an example of a group enables us to meet this need. सबसे बड़ा एग्जाम्पल सोशल ग्रुप का होता है हमारी खुद की फैमिली, ठीक है, क्योंकि फैमिली, जाहिर सी बात है, फैमिली हमें सर्वाइव करने में बहुत हेल्प करती है, हमें घर प्रोवाइड करती है, ठीक है, हमें, अ, सारा जो भी सोशलाइजेशन होता है हमारा, जो भी हम बचपन से सीखते हैं वो सब फैमिली की वजह से ही सीखते हैं। तो family is a very important example of social group. Okay, now let us understand kinds of social group. There are two kinds of social groups. First is primary and second is secondary. Primary group में होता है कि members have very close and intimate relations, हमारे बहुत ही क्लोज रिलेशंस होते हैं। देयर इज इमोशनल इन्वॉल्वमेंट, कुछ इमोशंस हमारे जुड़े होते हैं। It is chiefly responsible for nurture of social ideas of the individual. Personality, हमारा जो भी बचपन से सोशलाइजेशन होता है वो हमारे प्राइमरी ग्रुप की वजह से ही होता है। प्राइमरी इसलिए क्योंकि ये हमें स्टार्टिंग में हम इनमें होते हैं, ठीक है, स्टार्टिंग यहीं से होती है, that is why it is called primary. Personality of an individual is involved in a primary group. हमारा जो पर्सनालिटी है वो धीमे धीमे प्राइमरी ग्रुप की वजह से इन्वॉल्व होता है, for example family. Okay, so now secondary group में क्या होता है, रिलेशनशिप्स बहुत ही कैजुअल होते हैं, मीन्स शॉर्ट टर्म होते हैं, इम्पर्सनल होते हैं, मतलब कोई इमोशनल अटैचमेंट नहीं होता है और कुछ स्पेसिफिक पर्पस के लिए होते हैं। A student body of a large college is a secondary group. जैसे किसी कॉलेज में अगर कोई स्टूडेंट बॉडी है और उन्होंने कुछ ग्रुप बना रखा है या वो मिलके मान लीजिए कोई प्रोजेक्ट कर रहे हैं, तो ये हमारा सेकेंडरी ग्रुप का पार्ट है, ठीक है। Major concerns of sociology. Sociology में मेन बात किस बारे में होती है, क्या इसका फोकस होता है? Sociology addresses itself to three basic questions, very important to remember. How and why societies emerge, societies कैसे और क्यों बनती हैं, सोसाइटीज किस तरीके से बनी रहती हैं, ठीक है। परसिस्ट मीन्स क्या होता है, परसिस्ट का मतलब होता है कंटिन्यू। तो किस तरीके से हमारी सोसाइटीज कंटिन्यू रहती हैं, ठीक है। How and why societies change, क्यों सोसाइटीज और कैसे चेंज होती हैं। Sociology has been concerned with the evolution of society. Evolution means किस तरीके से हमारी सोसाइटी बनी, इस पे भी sociology बहुत ज़्यादा फोकस्ड होती है। It has tried to analyse the factors and forces underlying the history transformation of society. किस तरीके से हमारा हिस्ट्री में हिस्टोरिकल यानी बहुत पहले से अभी तक कैसे हमारा सोसाइटी इवॉल्व हुआ है, क्या फैक्टर्स थे, कैसे ट्रांसफॉर्म हुआ, ये सब हमारा sociology ही पढ़ता है, ठीक है। For example, societies have evolve from primitive tribal state to rural communities. जैसे पहले हम प्रिमिटिव ट्राइबल थे, फिर हम रूरल कम्युनिटीज बने और फिर हम इंडस्ट्रियलाइज्ड हो गए। तो ये हुआ कैसे, क्या इसके फैक्टर्स थे, ये सब हम sociology में पढ़ते हैं। Next, an important area which sociology deals with is social institution. Sociology का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है social institution. Institution provide a structure for the society and perform functions which enable the society to meet its need. मतलब किस तरीके से हमारा सोसाइटी बना है ये हमें इंस्टीट्यूशन के थ्रू पता चलता है। In any society there are 5 basic institution. हर सोसाइटी के 5 बेसिक इंस्टीट्यूशंस होते हैं। Family, political institutions, economic institution, religious institution and educational institution. Caste is also an important social institution in Indian society. ये हम लोग कास्ट वाले चैप्टर में देखेंगे। Now let us see the last topic of the lecture, that is sociology and science. Sociology किस तरीके से साइंस से रिलेटेड है, क्या है, हम ये जल्दी से देख लेते हैं। Sociology has been defined as the science of society. ये इसलिए साइंस होता है क्योंकि हम साइंटिफिक स्टडी करते हैं सोसाइटी को पढ़ने के लिए, ठीक है। Some have thought of science as an approach, whereas others have thought about it in terms of subject matter. कुछ लोगों ने इसे एक अप्रोच की तरह लिया है साइंस को, और कुछ लोगों ने एक सब्जेक्ट मैटर की तरह लिया है। Simply stated, we might say that the scientific approach consist of certain assumptions that the phenomena studied have a regularity and hence a pattern. Means हम अगर साइंटिफिक स्टडी करते हैं तो कुछ अज-, कुछ अज्यूम करते हैं, ठीक है, फिर उस फिनोमिना को पढ़ते हैं रेगुलरली और फिर जाके हमें एक पैटर्न पता चलता है। तो sociology को भी हम इसी तरीके से पढ़ते हैं। The systematic approach consists of defining a problem of study, collecting data on the problem, analyzing and organizing the data which would help in formulation hypothesis. Hypothesis क्या होता है? Hypothesis is a starting point of an investigation. ठीक है, कुछ भी चीज़ जो हम फाइंड करना चाह रहे हैं उसका जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है that is called our hypothesis. फिर हम उसे फर्दर टेस्टिंग करते हैं हाइपोथेसिस की और फिर उससे नए कॉन्सेप्ट्स एंड थ्योरीज बनाते हैं। सो, यही अप्रोच, यही साइंटिफिक अप्रोच हम sociology में भी फॉलो करते हैं। ठीक है, सो दैट्स इट, आज के लिए इतना ही। आई होप दैट आपने कुछ सीखा होगा इन लेक्चर्स से। प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएं कि मैं कहाँ पे इम्प्रूव करूँ। ओके, ऑल्सो इसका पार्ट 2 देखना मत भूलें, जिसमें मैं अदर social science का कंपैरिजन और फाउंडिंग फादर्स डिस्कस करूँगी। Thank you.